Hello everyone, final revision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज के हमारे वीडियो में हम PHYSICS या भौतिक विज्ञान के बारे में बात करेंगे। इससे संबंधित सारी फैक्चुअल इंफॉर्मेशंस, विभिन्न उपकरण, विभिन्न वैज्ञानिक और उनकी खोजें और PHYSICS से रिलेटेड विभिन्न अवधारणाओं को भी देखेंगे। लेक्चर लंबा होगा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करते हैं वेव्स या तरंग से। तो किसी माध्यम या पदार्थ में कंपन या दोलन से तरंगें पैदा होती हैं। इन तरंगों के द्वारा कण एक से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित होते हैं। अब तरंगें दो प्रकार की होती हैं। पहली है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या विद्युत चुंबकीय तरंगें। ये ऐसी तरंगें हैं जो किसी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में आवेशों के दोलन के कारण उत्पन्न होती हैं। इन तरंगों के गमन के लिए माध्यम या मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। ये निर्वात में भी गमन कर सकती हैं और निर्वात में इनकी गति three into ten to the power eight metre per second या प्रकाश की गति होती है। अब सनलाइट और रेडियो वेव्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के ही उदाहरण हैं। तरंगों का दूसरा प्रकार होता है मैकेनिकल वेव्स या यांत्रिक तरंगें। तो किसी माध्यम में पदार्थ के कणों के कंपन से यांत्रिक तरंगें पैदा होती हैं। इनके गमन के लिए माध्यम की ही आवश्यकता होती है। ये निर्वात में गमन नहीं कर सकती। मैकेनिकल वेव्स का एग्जाम्पल है साउंड वेव। चलिए अब आगे विभिन्न प्रकार की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ना आपकी स्क्रीन पर, इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को उनके घटते हुए तरंग दैर्घ्य के आधार पर और बढ़ते हुए एनर्जी तथा आवृत्ति के आधार पर दर्शाया गया है। इसमें रेडियो वेव्स, फिर माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, दृश्य प्रकाश, अल्ट्रावायलेट वेव्स, एक्स रेस और गामा रेस आ जाती हैं। अब जानते हैं कि तरंग दैर्घ्य या वेवलेंथ क्या होता है। तो एक तरंग के द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी वेवलेंथ कहलाती है। किसी तरंग के दो शीर्ष और दो गर्तों के मध्य की दूरी ही तरंग दैर्घ्य है। इसकी इकाई मीटर है और लैम्डा से इसे दर्शाते हैं। अब आगे बात करते हैं आवृत्ति के बारे में। तो ये वेवलेंथ के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आवृत्ति किसी निश्चित बिंदु पर एक सेकंड में पार की गई तरंगों की कुल संख्या है। इसकी इकाई हर्ट्ज या कंपन प्रति सेकंड है। अब आगे जानते हैं कि विभिन्न इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कौन-कौन से उपयोग होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेडियो वेव्स के बारे में। तो रेडियो वेव्स की आवृत्ति सबसे कम होती है, इसीलिए इसकी ऊर्जा और भेदन क्षमता भी कम होती है। ये पृथ्वी के आयन मंडल से टकराकर वापस लौट जाती है और बड़े भूभाग में परिवर्तित होकर फैल जाती है। इसीलिए इसका उपयोग रेडियो प्रसारण और बेतार रेडियो संचार में करते हैं।
आगे आती है माइक्रोवेव्स। इनकी आवृत्ति और भेदन क्षमता रेडियो वेव्स से अधिक होती है और यह आयन मंडल को भेदकर अंतरिक्ष में पहुँच जाती हैं। माइक्रोवेव्स का उपयोग टेलीविज़न प्रसारण, सैटेलाइट टेलीविज़न या डीटीएच, उपग्रह संचार एवं उपग्रहों तथा अंतरिक्ष मिशन से संपर्क स्थापित करने में, mobile telephone, wifi, WiMAX, Bluetooth जैसे बेतार संचार में, राडार में और काली 5000 वेपन में किया जाता है। यहाँ काली 5000 एक डिवाइस है जिसे kilo ampere linear injection device कहते हैं। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर द्वारा विकसित इस बीम वेपन को शक्तिशाली माइक्रोवेव तरंगों से जोड़ा जाता है, जो किसी दुश्मन, ड्रोन, विमान, मिसाइल आदि के इलेक्ट्रिक सर्किट को नष्ट करने में सक्षम होता है। अब आगे माइक्रोवेव्स के माध्यम से कुकिंग भी होती है। उच्च शक्ति माइक्रोवेव तरंगों का प्रयोग खाना पकाने और उसे गर्म करने में होता है। माइक्रोवेव का उत्सर्जन मैग्नेट्रॉन ट्यूब नामक यंत्र से होता है। माइक्रोवेव्स खाद्य पदार्थ में उपस्थित जल के अणुओं द्वारा अवशोषित की जाती हैं और ऊष्मा में बदल दी जाती हैं, जिससे खाना शीघ्रता से पकता है। इसके द्वारा सिर्फ नमी युक्त खाद्य पदार्थ को ही गर्म किया जा सकता है। इसमें धातु के बर्तन का प्रयोग नहीं किया जाता क्योंकि माइक्रोवेव धातुओं को नहीं भेद पाती। अब आती है इंफ्रारेड वेव्स। इनके प्रयोग हैं इंफ्रारेड थर्मामीटर में, नाइट विजन कैमरा में, थर्मोग्राफिक स्कैनर में, रिमोट कंट्रोल्स में और एल्कोमीटर या ब्रेथ एनालाइजर में। आगे आती हैं अल्ट्रावायलेट वेव्स। तो ये तीन प्रकार की होती हैं। पहला है यूवीए, दूसरा यूवीबी और तीसरा यूवीसी वेव्स। अब अल्ट्रावायलेट ए वेव्स में सर्वाधिक एनर्जी और आवृत्ति तथा भेदन क्षमता होती है, इसीलिए यह आसानी से धरती पर पहुँच जाती है। अब इससे कम एनर्जी, आवृत्ति और भेदन क्षमता अल्ट्रावायलेट बी वेव्स की होती है, इसीलिए इसकी 85% मात्रा ओजोन के द्वारा ब्लॉक कर दी जाती है। फिर सबसे कम एनर्जी, आवृत्ति और भेदन क्षमता अल्ट्रावायलेट सी वेव्स की होती है, यह ओजोन के द्वारा 100% ब्लॉक कर दी जाती है। अब ये यूवी रेस त्वचा कैंसर और नेत्र रोग पैदा कर सकती हैं। इसका उपयोग चिकित्सा उपकरणों को रोगाणु मुक्त रखने में किया जाता है और जल को जीवाणु रहित बनाने में भी होता है। अगली आती है एक्स रेस, जिसके द्वारा कैंसर भी हो सकता है। इसके नियंत्रित प्रयोग से रेडियोग्राफी और सीटी स्कैन किया जाता है। एक्स रेस के प्रयोग से क्रिस्टल कण इत्यादि की परमाणविक संरचना प्राप्त की जा सकती है। आगे आती है गामा रेस, तो यह भी कैंसर का प्रबल कारक है। इसका नियंत्रित प्रयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। यह कैंसर कोशिकाओं को नष्ट कर देती है। इस कार्य के लिए इसकी प्राप्ति कोबाल्ट 60 समस्थानिक से की जाती है। इस प्रक्रिया को कीमोथेरेपी कहते हैं। तो ये सारी बातें थी तरंग के बारे में।
अब अगला टॉपिक है लाइट या प्रकाश। प्रकाश एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जिसके गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है या ट्रांसवर्स वेव है, क्योंकि इसके कणों के दोलन की दिशा प्रकाश की दिशा के लंबवत होती है। 1637 में दकार्ते ने प्रकाश के कणिक मॉडल को प्रस्तुत किया और स्नेल के नियम को व्युत्पन्न किया था। फिर 1678 में क्रिस्टन हाइगेंस ने प्रकाश के तरंग सिद्धांत को प्रस्तुत किया। प्रकाश तरंगें निर्वात में कैसे संचरित होती हैं, इसकी व्याख्या स्कॉटलैंड के जेम्स क्लार्क मैक्सवेल ने की थी। मैक्सवेल के प्रसिद्ध वैद्युत चुंबकीय सिद्धांत में बताया गया कि परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र समय और आकाश में परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है तथा परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र भी समय और दिक स्थान में परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है। ये दोनों ही निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों का या प्रकाश तरंगों का संचरण कर सकते हैं। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय प्रभाव के माध्यम से परावर्तन, अपवर्तन, प्रकाश का सीधी रेखा में गमन, विवर्तन, व्यतिकरण और प्रकाश का ध्रुवण जैसी क्रियाएं परिभाषित की जा सकती हैं। इसके अलावा प्रकाश के प्रकाश विद्युत प्रभाव या फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तथा क्रॉम्पटन सिद्धांत की व्याख्या आइंस्टीन के फोटोन सिद्धांत के द्वारा होती है, जिसके अनुसार प्रकाश ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडलों या पैकेट्स के रूप में चलता है, इन्हें ही फोटोन कहा जाता है। अब आगे प्रकाश के वेग की सबसे पहले गणना रोमर ने की थी। वायु और निर्वात में प्रकाश की चाल three into ten to the power eight metre per second सर्वाधिक होती है। प्रकाश की चाल माध्यम के अपवर्तनांक म्यू पर निर्भर होती है। जिस माध्यम का अपवर्तनांक जितना अधिक होता है उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही कम होती है। इसका सूत्र है u equal to C upon mu. प्रकाश को पृथ्वी तक आने में औसतन 8 मिनट 16.6 सेकंड का समय लगता है। चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश पृथ्वी तक आने में 1.28 सेकंड लगाता है। प्रकाश के प्रति अलग-अलग व्यवहार दर्शाने के कारण वस्तुओं को प्रदीप्त या ल्यूमिनस, अप्रदीप्त या नॉन ल्यूमिनस, पारदर्शक या ट्रांसपेरेंट, अर्धपारदर्शक या ट्रांसल्यूसेंट और ओपेक या अपारदर्शक वस्तुओं में बांटा जाता है। चलिए अब जानते हैं प्रकाश के परावर्तन या रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में। तो प्रकाश का किसी सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाना परावर्तन होता है। इसमें आपतित कोण परावर्तित कोण के बराबर होता है। अब बात करते हैं दर्पण के बारे में। तो पहला आता है समतल दर्पण। समतल दर्पण से प्राप्त प्रतिबिंब समान दूरी पर समान आकार का, आभासी और सीधा और प्रतिबिंब का पार्श्व परिवर्तित होता है। समतल दर्पण एकमात्र दर्पण है जो आभासी, सीधा और समान आकार का प्रतिबिंब बनाता है। किसी भी दर्पण में आभासी और सीधे के लक्षण एक साथ ही उत्पन्न होते हैं। समतल दर्पण का प्रयोग पेरिस्कोप, बॉक्स सोलर कुकर आदि में होता है।
इसके बाद आता है गोलीय दर्पण, जो दो प्रकार का है, अवतल तथा उत्तल दर्पण। इसमें सबसे पहले देखते हैं अवतल दर्पण के बारे में। तो इसमें फोकस होता है, जो कि प्रधान अक्ष पर स्थित वह बिंदु है जिस पर समांतर किरणें दर्पण से टकराकर वापस मिलती हैं। अवतल दर्पण का फोकस नेगेटिव और वास्तविक होता है और अवतल दर्पण में सामान्यतः वास्तविक, उल्टा, छोटा, बड़ा या समान आकार का प्रतिबिंब बनता है। अब इसमें दो कंडीशन है। यदि वस्तु फोकस बिंदु से अंदर की ओर रखी हुई है तो प्रतिबिंब आभासी, सीधा और बड़ा बनेगा, और यदि वस्तु फोकस बिंदु से बाहर की ओर रखी है तो प्रतिबिंब वास्तविक, उल्टा और छोटा बनता है। अवतल दर्पण का प्रयोग शेविंग मिरर या makeup mirror, torch, search light, headlight तथा सोलर थर्मल पावर प्लांट में किया जाता है। चलिए अब जानते हैं उत्तल दर्पण के बारे में। तो इसे अपसारी दर्पण कहा जाता है। इसमें प्रतिबिंब आभासी, सीधा और छोटा बनता है। इसमें फोकस पॉजिटिव और आभासी होता है। उत्तल दर्पण का प्रयोग गाड़ियों में रियर व्यू मिरर में, क्योंकि आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनाता है और इसका दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। फिर आगे कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग निगरानी दर्पण मतलब सड़कों के मोड़ में सर्विलेंस मिरर के रूप में होता है और यह स्ट्रीट लाइट में भी यूज किया जाता है। चलिए अब आगे जानते हैं प्रकाश के अपवर्तन या रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के बारे में। तो प्रकाश की किरण जब सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तब अभिलंब से दूर हट जाती है, क्योंकि सघन क्षेत्र में इसकी गति कम होती है। लेकिन जब प्रकाश की किरण विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो यह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, क्योंकि सघन क्षेत्र में गति कम होती है और विरल क्षेत्र में गति बढ़ जाती है, परंतु इस गति में समय समान ही लगता है। तो इस प्रक्रिया को ही प्रकाश का अपवर्तन या रिफ्रैक्शन कहा जाता है। अब बात करते हैं रिफ्रैक्शन इंडेक्स या अपवर्तनांक के बारे में। तो किसी माध्यम के द्वारा प्रकाश को मोड़ने की क्षमता को अपवर्तनांक कहते हैं। इसमें स्नेल के नियम के नियतांक को अपवर्तनांक कहा जाता है। अपवर्तनांक का मान किसी भी माध्यम में स्थिर या नियत होता है। अब यदि किसी माध्यम में रिफ्रैक्शन इंडेक्स अधिक है, इसका मतलब है कि वह माध्यम अधिक सघन है, उसमें लाइट की अधिक बेंडिंग होगी और स्पीड ऑफ लाइट भी कम होगा। इसी के चलते सर्वाधिक अपवर्तनांक डायमंड का 2.42 है, फिर ग्लास का 1.5, ऑयल का 1.4, वाटर का 1.33, एयर का 1.0001 और वैक्यूम का 1 है रिफ्रैक्शन इंडेक्स। अब प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया से संबंधित विभिन्न एप्लीकेशंस देख लेते हैं। तो पहला है वायुमंडल में अपवर्तन। तो किसी भी खगोलीय पिंड से उत्सर्जित या परिवर्तित प्रकाश जब वायुमंडल में प्रवेश करता है तब उसकी किरणें वायुमंडल के सघन माध्यम में लगातार अभिलंब की ओर मुड़ती हैं, जिसके कारण सभी खगोलीय पिंड आभासी ऊंचाई पर दिखाई देते हैं। इसी कारण समय से पूर्व सूर्योदय और समय के बाद सूर्यास्त दिखाई देता है।
आगे जल में अपवर्तन की बात करते हैं तो जल में डूबी वस्तु प्रकाश के परावर्तन के कारण अपने नियत स्थान से ऊपर और बड़ी दिखाई देती है। यही कारण है कि बर्छी या भाले से मछली मारने के क्रम में मछली के प्रतिबिंब की पूंछ में निशाना लगाया जाता है। जल के अपवर्तन के कारण ही जल से भरी बाल्टी का तल उभरा हुआ दिखता है और आधी डूबी हुई पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है। अब आगे बात करते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में। तो जब प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करता है और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के बराबर या उससे अधिक हो जाए तो प्रकाश की किरण दूसरे माध्यम में अपवर्तित न होकर उसी माध्यम में परावर्तित हो जाती है। इसे ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। जैसे हीरे के क्रांतिक कोण का मान मात्र 24 डिग्री होता है, जो हीरे के चमकदार होने का कारण है। अब पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण है मिराज, रेनबो फॉर्मेशन और ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग संचार, चिकित्सा या एंडोस्कोपी में होता है। मिराज या मृग मरीचिका में गर्मी में सड़कों पर पानी होने का भ्रम होता है, कांच की दरारों में चमक होती है और जल में डूबी परखनली चमकती है। अब आगे बात करते हैं प्रकाश के वर्ण विक्षेपण या डिस्पर्जन ऑफ लाइट के बारे में। तो प्रकाश का प्रिज्म की सतह से टकराकर विबग्योर या सात रंगों में विभाजित होना उसका वर्ण विक्षेपण कहलाता है। इसमें सर्वाधिक बैंडिंग वॉयलेट या बैंगनी रंग की होती है, जिसमें सर्वाधिक आवृत्ति और एनर्जी होती है। सबसे कम एनर्जी और आवृत्ति रेड कलर की होती है, इसीलिए इसमें मिनिमम बैंडिंग होती है। आगे जो रेनबो का फॉर्मेशन होता है उसमें अपवर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ये तीनों ही क्रियाएं संपन्न होती हैं। अब आगे बात करते हैं प्रकाश के प्रकीर्णन या स्कैटरिंग ऑफ लाइट के बारे में। तो जिस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होती है उसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। मतलब जिस रंग के प्रकाश में सर्वाधिक एनर्जी या आवृत्ति होगी उसका प्रकीर्णन सर्वाधिक होगा। तो प्रकाश की किरण जब वायुमंडल से होकर गुजरती है तो निम्न तरंग दैर्घ्य या वेवलेंथ की प्रकाश किरणों को बिखेर दिया जाता है। इसे प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। प्रकीर्णन के द्वारा ही आसमान नीला दिखाई देता है और सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई देता है। लाल प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। यही कारण है कि खतरे के संकेत के रूप में लाल रंग का प्रयोग होता है। फिर वायुमंडल के बाहर से देखने पर अंतरिक्ष काला दिखाई देता है, क्योंकि प्रकीर्णन के लिए आवश्यक धूल कण अनुपस्थित होते हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं लेंसेज के बारे में। तो लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है। इसमें फोकस पॉजिटिव और ऑब्जेक्ट रियल ऑब्जेक्ट होते हैं। सामान्य वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है, लेकिन जब वस्तु फोकस के अंदर रखी होती है तब आभासी सीधा और बड़ा प्रतिबिंब बनता है।
इसके बाद आता है अवतल लेंस या अपसारी लेंस। तो अवतल लेंस का फोकस नेगेटिव और आभासी होता है। इससे बनने वाला प्रतिबिंब आभासी, सीधा और छोटा होता है। अब किसी भी लेंस की पावर के लिए सूत्र है P equal to one upon F M. अब हमारी आंखों में भी लेंस होता है, तो लेंस से रिलेटेड विभिन्न प्रकार के डिफेक्ट्स देख लेते हैं। पहले आता है शॉर्ट साइटेडनेस या मायोपिया या निकट दृष्टि दोष। इसमें व्यक्ति नजदीक की वस्तुएं तो देख पाता है, लेकिन दूर की वस्तुएं देखने में कठिनाई होती है। मायोपिया में क्या होता है कि आंखों के लेंस की फोकल लेंथ कम हो जाती है, जिससे पावर बढ़ जाता है और जो रेटिना है वह अपने नियत स्थान से पीछे चला जाता है, तो प्रतिबिंब रेटिना के सामने ही बनने लगता है। मतलब दूरस्थ बिंदु अनंत से घटकर व्यक्ति के करीब आ जाता है। मायोपिया का निदान अवतल लेंस के माध्यम से होता है। आगे आता है हाइपरमेट्रोपिया या लॉन्ग साइटेडनेस या दूरदृष्टि दोष। इसमें व्यक्ति दूर की वस्तु तो स्पष्ट देख पाता है, लेकिन नजदीक की वस्तुएं देखने में कठिनाई होती है। हाइपरमेट्रोपिया में आंखों की लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाती है और पावर कम हो जाता है और रेटिना अपने नियत स्थान से आगे चला जाता है, जिससे कि प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है और व्यक्ति का निकटतम बिंदु 25 सेंटीमीटर से अधिक हो जाता है। हाइपरमेट्रोपिया का निदान कॉन्वेक्स लेंस या उत्तल दर्पण के माध्यम से होता है। अब इसके बाद है जरा दृष्टि दोष या प्रेसबायोपिया। यह दोष सामान्यतः वृद्ध व्यक्तियों में होता है। इसमें व्यक्ति नजदीक और दूर दोनों की वस्तुएं ठीक से नहीं देख पाता। प्रेसबायोपिया में सिलियरी पेशी कमजोर हो जाती हैं और लेंस के लचीलेपन में कमी आती है। इसमें निकट और दूर दृष्टि दोष दोनों के प्रभाव पैदा होते हैं। इसका निदान बाईफोकल लेंस से होता है। अगला आता है एस्टिग्मेटिज्म या अबिंदुकता। इस दोष में व्यक्ति के कॉर्निया की सतह असमान हो जाती है, जिसके कारण व्यक्ति कई वस्तुओं को सामान्य रूप से नहीं देख पाते। ऐसे व्यक्तियों को दृष्टि क्षेत्र का कुछ भाग तिरछा दिखाई देता है। इसका निदान बेलनाकार लेंस के माध्यम से होता है। तो ये सारी बातें थी विभिन्न मिरर्स एंड लेंसेज के बारे में। अब अगला टॉपिक है ध्वनि या साउंड। तो ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है। इसके गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि माध्यम या पदार्थ के कणों के कंपन के कारण पैदा होती है। कंपन के रूप में गमन करती है। यह एक अनुदैर्घ्य तरंग है। इसमें पदार्थ के कणों के कंपन की दिशा ध्वनि की दिशा में ही होती है। बात करते हैं श्रवण क्षमता या रेंज ऑफ हियरिंग की, तो मनुष्य की श्रवण क्षमता 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती है। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति का साउंड इंफ्रासाउंड और 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति का साउंड अल्ट्रासाउंड कहलाता है।
भूकंप की ध्वनि इंफ्रासाउंड के रूप में भूकंप तरंगों से पहले पहुँच जाती है, जिसे बिल में रहने वाले जानवर सुनकर बिल से बाहर आ जाते हैं। आगे डॉग, डॉल्फिन, वेल आदि में इंफ्रासाउंड सुनने की क्षमता होती है। आगे अल्ट्रासाउंड का यूज इकोलोकेशन, अल्ट्रासोनोग्राफी, सोनार या साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग आदि में किया जाता है। अब स्पीड ऑफ साउंड की बात करें तो हवा में इसकी गति 332 मीटर पर सेकेंड है, इसे ही एक मैक कहा जाता है। पानी में ध्वनि की चाल 1490 मीटर पर सेकेंड है और इस्पात में ध्वनि की चाल 5140 मीटर पर सेकेंड है। Velocity of sound equal to होता है under root elasticity upon density. याद रखिएगा कि डेंसिटी हमेशा वेलोसिटी ऑफ साउंड के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इससे ही वायु का घनत्व कम होने पर ध्वनि की गति बढ़ती है। वायु का तापमान बढ़ाने पर वायु की सघनता या घनत्व कम हो जाता है, जिससे ध्वनि की गति बढ़ जाती है। मतलब velocity of sound is directly proportional to temperature. फिर वायु में आर्द्रता या जलवाष्प बढ़ने पर वायु की सघनता कम हो जाती है, फलस्वरूप ध्वनि की गति बढ़ती है। जब ध्वनि की तरंगें एक से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो ध्वनि की गति में परिवर्तन होता है। यह परिवर्तन तरंग दैर्घ्य के परिवर्तन के कारण होता है। ध्वनि की आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है। यह नियम प्रकाश पर भी लागू होता है। अब बात करते हैं पिच या तारत्व के बारे में। तो हाई पिच साउंड में फ्रिक्वेंसी अधिक होती है, जो कि फीमेल्स की वॉइस में पाया जाता है, इसीलिए उनकी आवाज़ तीक्ष्ण होती है। फिर लो पिच साउंड में फ्रिक्वेंसी कम होने के कारण आवाज़ भारी होती है, जैसे मेल्स की आवाज़ होती है। अब ध्वनि में ही आता है डोपलर प्रभाव। जब ध्वनि के स्रोत और श्रोता के बीच सापेक्षिक गति हो, तब श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति बदली हुई प्रतीत होती है। इसे ही डोपलर इफेक्ट कहते हैं। जब कोई ध्वनि स्रोत श्रोता की ओर बढ़ता है, तब उसकी आवृत्ति बढ़ती हुई प्रतीत होती है और जब दूर जाता है तो आवृत्ति घटती हुई प्रतीत होती है। वास्तव में ऐसा नहीं होता, यह प्रभाव सिर्फ सापेक्षिक गति के कारण पैदा होता है। अब डोपलर इफेक्ट का प्रयोग राडार में माइक्रोवेव, सोनार में अल्ट्रासाउंड और स्पीड गन तथा अल्ट्रासोनोग्राफी आदि में होता है। यह प्रभाव सिर्फ ध्वनि में नहीं बल्कि प्रकाश और अन्य विद्युत चुंबकीय तरंगों में भी लागू होता है। जब कोई प्रकाश स्रोत दूर जाता है तो उसके प्रकाश की आवृत्ति कम प्रतीत होती है और प्रकाश लाल क्षेत्र की तरफ विस्थापित हो जाता है। दूर जाने पर आवृत्ति की कमी होती है। तारों में रेड शिफ्ट ब्रह्मांड के निरंतर फैलाव को प्रदर्शित करता है। आगे प्रकाश की तरह ही ध्वनि का भी परावर्तन होता है।
बात करते हैं इको साउंड के बारे में या प्रतिध्वनि के बारे में। तो किसी सतह से ध्वनि के परावर्तन के बाद प्रतिध्वनि सुनाई देती है। अब इस इको को सुनने के लिए ना ध्वनि और प्रतिध्वनि के मध्य का न्यूनतम समय अंतराल 0.1 सेकेंड का होना चाहिए। अब ऐसा तभी होगा जब ध्वनि परावर्तन की सतह कम से कम 16.6 मीटर या उससे अधिक दूर हो। मानव मस्तिष्क किसी ध्वनि या दृश्य संकेत को कम से कम 0.1 सेकेंड तक बनाए रखता है और चलचित्र इसी पर आधारित थे पहले। आगे बात करते हैं अनुरणन या रिवर्बरेशन के बारे में। तो जब ध्वनि एक से अधिक सतहों से टकराकर कई प्रतिध्वनियां पैदा करती है तो उसे रिवर्बरेशन कहा जाता है। सभागारों या सिनेमाघरों में दीवारों पर ध्वनि अवशोषण सतह अनुरणन को कम करने के लिए ही लगाई जाती है। अब बात करते हैं ध्वनि की तीव्रता और प्रबलता के बारे में। तो ध्वनि की तीव्रता या इंटेंसिटी ध्वनि तरंगों के द्वारा ऊर्जा की वह मात्रा है जो इकाई समय में इकाई क्षेत्र से गुजरती है। इसकी इकाई वाट पर मीटर स्क्वायर है। फिर आता है ध्वनि की प्रबलता या लाउडनेस। तो किसी ध्वनि के प्रति श्रवण शक्ति की प्रतिक्रिया ध्वनि की प्रबलता कहलाती है। ध्वनि की प्रबलता ध्वनि की तीव्रता के साथ-साथ व्यक्ति की श्रवण क्षमता पर भी निर्भर करती है। इसकी इकाई डेसिबल है। चलिए अब आगे विभिन्न प्रकार के रंगों की बात करते हैं। तो रंग तीन प्रकार के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स। प्राइमरी कलर्स लाल, हरा और नीला रंग है। इन तीनों को मिलाने पर सफेद रंग बनता है। अब सेकेंडरी कलर्स वे होते हैं जो प्राथमिक रंगों को मिलाने से बनते हैं, जैसे लाल और नीले को मिलाने से मैजेंटा, हरे और नीले को मिलाने से पीकॉक कलर और लाल और हरे को मिलाने से पीला कलर बनता है। जब दो रंग परस्पर मिलने से श्वेत प्रकाश उत्पन्न करते हैं तो उन्हें पूरक रंग कहा जाता है, जैसे लाल और पीकॉक नीला तथा हरा और मेजेंटा कलर और नीला तथा पीला कलर मिलकर सफेद रंग बनाते हैं। अब बात करते हैं विद्युत के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे स्थिर विद्युत के बारे में। तो पदार्थों को परस्पर रगड़ने से उस पर जो आवेश की मात्रा संचित होती है उसे ही स्थिर विद्युत कहा जाता है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दो प्रकार के आवेशों को बताया था, धनात्मक और ऋणात्मक आवेश। आगे देखते हैं कूलाम के नियम को। तो दो स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है और यह बल दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश कार्य करता है। आगे जानते हैं विद्युत सेल के बारे में या इलेक्ट्रिक सेल के बारे में। तो ये दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेल होते हैं जो रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं और एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा यूज नहीं किए जा सकते। प्राथमिक सेल के उदाहरण हैं voltaic cell, Leclanche cell, Daniell cell, शुष्क सेल आदि। लेकलांस सेल का प्रयोग विद्युत घंटी और टेलीफोन जैसे रुक रुक कर थोड़े समय के लिए विद्युत धारा की आवश्यकता जिन उपकरणों में होती है उसमें किया जाता है।
फिर द्वितीयक सेल आते हैं जो पहले विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करके ऊर्जा प्रदान करते हैं, लेकिन इन्हें दोबारा प्रयोग करने के लिए इनमें दोबारा आवेशन करके विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। वोल्टिक सेल का आविष्कार 1799 में प्रोफेसर अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने किया था। अब आगे बात करते हैं विद्युत धारा के बारे में। तो किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहा जाता है। इसकी दिशा धन आवेश की गति की दिशा की ओर होती है और इसका एसआई मात्रक एम्पियर है। यह एक अदिश राशि है। किसी चालक तार में एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होने का अर्थ होता है कि उस तार से प्रति सेकंड 6.25 point two five into ten to the power eighteen electron एक सिरे से प्रविष्ट होते हैं और इतने ही इलेक्ट्रॉन दूसरे सिरे से बाहर निकल रहे हैं। आगे बात करते हैं प्रतिरोध के बारे में। तो रेजिस्टेंस किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर चालक के परमाणुओं और अन्य कारकों द्वारा उत्पन्न किया गया व्यवधान है। इसका एसआई मात्रक ओम होता है। ओम्स लॉ देखते हैं या ओम का नियम। तो यदि चालक की भौतिक अवस्था जैसे ताप आदि में कोई परिवर्तन ना हो तो चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है। V is proportional to I। इसका फॉर्मूला है V equal to I R। आगे आता है चालकता या कंडक्टेंस। तो किसी चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालक की चालकता कहा जाता है। इसे G से दर्शाते हैं। इसका एसआई मात्रक ओम इनवर्स या सीमेन है। आगे आता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या विशिष्ट प्रतिरोध। तो किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती और उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो R is proportional to L upon R, R equal to rho L upon A। इसमें रो एक नियतांक है जिसे विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है। इसका सूत्र है rho equal to R A upon L। आगे आती है कंडक्टिविटी या विशिष्ट चालकता। यह किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को कहा जाता है। इसका एसआई मात्रक ओम इनवर्स मीटर इनवर्स है। अब प्रतिरोधों के संयोजन की बात करें तो यदि श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ा जाता है तो सर्किट में प्रतिरोधों का टोटल मान उन सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। लेकिन यदि प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो उनके व्युत्क्रमों का योग टोटल सर्किट में उपस्थित प्रतिरोध को दर्शाएगा। अब विद्युत शक्ति या इलेक्ट्रिक पावर की बात करें तो यह विद्युत परिपथ में ऊर्जा की क्षय होने की दर होती है। इसका एसआई मात्रक वाट है। आगे कुछ उपकरणों की बात करते हैं तो ओम मीटर विद्युत प्रतिरोध को मापता है, ए मीटर विद्युत धारा को एम्पियर में मापता है और अमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में लगाते हैं। एक आदर्श एमीटर का प्रतिरोध जीरो होता है।
फिर वोल्ट मीटर आता है, जो परिपथ में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर को मापता है। इसे सदैव समांतर क्रम में लगाया जाता है। वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है। अगला है गैल्वेनोमीटर। यह विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति बताता है। इसकी सहायता से 10 to the power minus six ampere तक की विद्युत धारा को मापा जा सकता है। आगे बात करते हैं विद्युत फ्यूज या इलेक्ट्रिक फ्यूज के बारे में। यह मिश्र धातु का बना होता है, जिसमें 63% टिन और 37% सीसा होता है। यह सदैव परिपथ के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। इसका गलनांक कम होता है। आगे आता है शंट। शंट एक अत्यंत कम प्रतिरोध वाला तार होता है, जिसे गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में लगाकर एमीटर बनाया जाता है। गैल्वेनोमीटर के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध लगाकर वोल्ट मीटर बनाते हैं। फिर आगे है ट्रांसफार्मर। यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये एसी वोल्टेज को रेगुलेट करने या कम ज़्यादा करने का कार्य करता है। यह केवल प्रत्यावर्ती धारा या अल्टरनेटिव करंट के लिए प्रयुक्त है। ट्रांसफार्मर के क्रोट को बनाने के लिए नर्म लोहे का प्रयोग होता है। आगे आता है जनरेटर या एसी डायनेमो। यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है और यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसी सिद्धांत पर विद्युत मोटर या इलेक्ट्रिक मोटर भी कार्य करती है, जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। आगे रेक्टिफायर या दिष्टकारी एसी करंट को डीसी करंट में बदलता है। फिर माइक्रोफोन आता है, जो कि ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। अब विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज डेनमार्क के वैज्ञानिक ऑस्टेड ने की थी। चलिए अब आगे बात करते हैं चुंबकत्व के बारे में ही। तो प्राकृतिक चुंबक आयरन के ऑक्साइड्स होते हैं, इनका कोई निश्चित आकार नहीं होता। और कृत्रिम विधियों से चुंबक का निर्माण लोहे, इस्पात और कोबाल्ट आदि से बनाया जाता है। आगे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि है। इसका मात्रक न्यूटन पर एम्पियर मीटर या वेबर पर मीटर स्क्वायर या टेस्ला होता है। अब चुंबकीय सुई जो होती है वह उत्तर की तरफ संकेत करती है। मुक्त रूप से लटकती हुई चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ 18 डिग्री के कोण पर होता है। फिर चुंबकीय बल रेखाएं सदैव चुंबक के उत्तरी ध्रुव से निकलती हैं और वक्र बनाती हुई दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं।
अब आगे लोह चुंबकीय या फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस की बात करते हैं तो ये वे पदार्थ हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर क्षेत्र की दिशा में प्रबल रूप से चुंबकित हो जाते हैं, जैसे लोहा, निकल, कोबाल्ट, इस्पात आदि। बात करें डोमेन की तो लोह चुंबकीय पदार्थ में प्रत्येक परमाणु एक चुंबक होता है, उसमें असंख्य परमाणु के समूह होते हैं, इसे ही डोमेन कहते हैं। फिर है क्यूरी ताप या क्यूरी टेम्परेचर। ये वह टेम्परेचर है जिसके ऊपर पदार्थ अनुचुंबकीय और जिसके नीचे पदार्थ लोह चुंबकीय होता है। लोह और निकल के लिए क्यूरी टेम्परेचर के मान 770 डिग्री सेल्सियस और तीन सौ अट्ठावन डिग्री सेल्सियस हैं। अब किसी भी स्थान पर भौगोलिक यमयोत्तर और चुंबकीय यमयोत्तर के बीच का कोण दिक्पात कोण कहलाता है। किसी स्थान पर पृथ्वी और संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज तल के साथ जितना कोण बनाते हैं, उसे उस स्थान का नमन कोण कहा जाता है। पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान 90 डिग्री और विषुवत रेखा पर 0 डिग्री होता है। तो ये सारी बातें थी चुंबकत्व के बारे में। अब आज का अगला टॉपिक लेते हैं, हीट या ऊष्मा। तो ऊष्मा ऊर्जा का वह रूप है जो दो वस्तुओं के तापमान में अंतर होने पर उच्च से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होता है। ऊष्मा का प्रवाह पदार्थ की चालकता पर निर्भर करता है। समान तापमान पर सुचालक पदार्थ अधिक गर्म या अधिक ठंडा महसूस होता है। बात करें टेम्परेचर की, तो किसी वस्तु की गर्माहट या ठंडेपन के स्तर को ताप कहा जाता है। अब इसी ताप का अंकीय परिणाम तापमान कहलाता है। बात करते हैं थर्मोमीटर की, तो ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला है लिक्विड थर्मामीटर या तरल तापमापी। इसका सिद्धांत तरल का ऊष्मीय प्रसार है। इसमें जो मर्क्यूरी थर्मामीटर है उसे चिकित्सकीय उपयोग में लिया जाता है और इसके रेंज या परास कम होती है व यह अत्यंत निम्न तापक्रम पर कार्य नहीं करता है। दूसरा आता है अल्कोहल थर्मामीटर। यह मौसम अध्ययन में प्रयोग होता है। इसकी रेंज अधिक होती है और यह अत्यधिक निम्न तापक्रम पर भी कार्य कर सकता है। थर्मामीटर का दूसरा प्रकार है प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मामीटर। यह तापमान के साथ धातु के प्रतिरोध के बढ़ने के सिद्धांत पर आधारित है। इससे उच्च तापमान को मापा जा सकता है। इसका प्रयोग औद्योगिक और वैज्ञानिक क्षेत्रों में होता है। तीसरा आता है पायरोमीटर। यह अत्यधिक उच्च तापमान को मापने के लिए यूज किया जाता है। अब इसमें पहला है टोटल रेडिएशन पायरोमीटर। यह स्टीफन के सिद्धांत पर आधारित है, जिसके द्वारा सूर्य और तारों से उत्सर्जित इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के विश्लेषण के आधार पर इसका तापमान ज्ञात किया जाता है। दूसरा है ऑप्टिकल पायरोमीटर। यह वीन के नियम पर आधारित है, जिससे 30,000 डिग्री सेल्सियस और उससे अधिक तापमान को माप सकते हैं।
चलिए आगे देखते हैं विशिष्ट ऊष्माधारिता या स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी के बारे में। तो किसी पदार्थ की एक ग्राम की मात्रा में एक डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता कहते हैं। जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान थल की अपेक्षा अधिक होता है, इसलिए जल थल की अपेक्षा देर से गर्म होता है और देर तक गर्म रहता है। अब बात करते हैं हीट ट्रांसफर के बारे में। तो ये तीन तरह से होती है, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। पहला है कंडक्शन या चालन। यह सिर्फ ठोस वस्तुओं में होता है जिसमें उच्च ताप कण अपने संपर्क में उपस्थित निम्न ताप कणों की ऊष्मा प्रदान करते हैं। अब बर्तन के हैंडल पर लकड़ी या बैकेलाइट का प्रयोग किया जाता है जिससे चालन न्यूनतम हो सके। हीट ट्रांसफर का दूसरा प्रकार है कन्वेक्शन या संवहन। यह द्रव और गैसों में होता है जिसमें पदार्थ के कण उच्च ऊष्मा से निम्न ऊष्मा क्षेत्र में गति करते हैं जब तक कि संपूर्ण पदार्थ का तापमान समान न हो जाए। इसका एग्जाम्पल है कि पृथ्वी के वायुमंडल के गर्म होने में संवहन का सर्वाधिक प्रभाव होता है। तीसरा प्रकार है रेडिएशन या विकिरण। इस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। ये विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में उत्सर्जित होती है, जैसे सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी तक विकिरण के रूप में पहुंचती है। चलिए आगे बात करते हैं ऊष्मीय प्रसार या थर्मल एक्सपेंशन के बारे में। तो सामान्यतः ऊष्मा देने या ताप में वृद्धि करने पर पदार्थ की विमाओं में प्रसार होता है, इसे ही ऊष्मीय प्रसार कहते हैं। लेकिन जल में यह असामान्य प्रसार होता है। जल में 0 से 4 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने तक घनत्व अधिक होता है और आयतन में कमी आती है, लेकिन 4 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक तापमान बढ़ाने पर घनत्व में कमी और आयतन में वृद्धि होती जाती है। अर्थात 4 डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व सर्वाधिक होता है और आयतन सबसे कम। जल का असामान्य प्रसार अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके कारण ठंडे प्रदेशों में जलाशय का ऊपरी भाग जम जाता है, जबकि जल अधिक घनत्व के कारण बर्फ की सतह के नीचे रहता है, जिसमें जलीय जीव जंतु जीवित रहते हैं। आगे है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। इसमें दो वस्तुओं में ऊष्मा के स्थानांतरण का दर तापमान के अंतर के समानुपाती होता है। फिर आता है पेम्बा का नियम। अगर फ्रीजर में एक ठंडे पानी का ट्रे और दूसरा गर्म पानी का ट्रे रखा जाए तो गर्म पानी का ट्रे अपेक्षाकृत तेजी से जमता है, जिसका मुख्य कारण है कि वाष्पीकरण का दर तीव्र होने के कारण ऊर्जा क्षय तेजी से होगा और वाष्प कण हिमकणों में बदल जाते हैं, जिससे तापमान काफी कम हो जाता है। अब अगला टॉपिक लेते हैं पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन। इसमें पहला है मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक बिंदु। तो वह निश्चित तापमान जिस पर कोई ठोस द्रव में बदल जाता है वही गलनांक बिंदु कहलाता है। इस टेम्परेचर पर ठोस और द्रव तापीय साम्य की अवस्था में होते हैं।
आगे अशुद्धि मिलाने पर पदार्थ का गलनांक कम हो जाता है। यदि बर्फ में पर्याप्त नमक मिला दिया जाए ना, तो बर्फ का गलनांक माइनस ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है और इस मिश्रण को हिम मिश्रण कहते हैं। इसका उपयोग आइसक्रीम और कुल्फी जमाने में किया जाता है और इसीलिए ठंडे प्रदेशों में हिमपात को हटाने के लिए नमक छिड़का जाता है। किसी सामान्य ठोस पर दाब के प्रभाव के कारण उसका गलनांक बढ़ जाता है। गलनांक के फलस्वरूप ऊष्मीय प्रसार होता है, लेकिन दाब इस ऊष्मीय प्रसार को रोकता है, जिससे गलनांक बढ़ जाता है। लेकिन बर्फ इसका अपवाद है। बर्फ में दाब बढ़ाने पर इसका गलनांक कम होने लगता है। आगे आता है क्वथनांक या बॉइलिंग पॉइंट। ये वह निश्चित तापमान है जिस पर कोई द्रव गैस में बदलता है या द्रव और गैस तापीय साम्य की अवस्था में पाए जाते हैं। दाब बढ़ाने पर द्रव का क्वथनांक बढ़ जाता है। यही कारण है कि प्रेशर कुकर में खाना आसानी से बन जाता है। पहाड़ों में खुले बर्तन में खाना बनाना कठिन होता है क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण क्वथनांक कम होता है। आगे अशुद्धि मिलाने पर क्वथनांक बढ़ जाता है, इसीलिए उबलते हुए जल की अपेक्षा उबलता हुआ चीनी का घोल ज्यादा जलाता है। आगे बात करते हैं लेटेंट हीट या गुप्त ऊष्मा के बारे में। तो यह ऊष्मा की वह मात्रा है जो किसी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान खर्च होती है, लेकिन उससे पदार्थ के तापमान पर कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे गलन की गुप्त ऊष्मा या लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, मतलब निश्चित ताप पर किसी ठोस के इकाई द्रव्यमान को द्रव में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस पदार्थ के गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा का मान 80 कैलोरी पर ग्राम है। दूसरे शब्दों में 0 डिग्री सेल्सियस पर 1 ग्राम बर्फ को जल में बदलने के लिए 80 कैलोरी ऊष्मा की मांग होती है। इसी तरह है वाष्पन की गुप्त ऊष्मा या लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। किसी निश्चित ताप पर द्रव के इकाई द्रव्यमान को वाष्प में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा को वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। जैसे जल के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मान 540 कैलोरी पर ग्राम है। हिमपात के बाद बर्फ के पिघलते समय परिवेश का तापमान गिर जाता है और अधिक ठंड लगती है। चलिए अब बात करते हैं मैकेनिक्स के बारे में। इसमें सबसे पहले बात करेंगे भौतिक राशियों की। तो जिन्हें संख्या के रूप में व्यक्त किया जा सकता है उन्हें भौतिक राशियां कहते हैं। इसमें पहली है अदिश राशि या स्केलर क्वांटिटीज। ऐसी भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए सिर्फ परिमाण की आवश्यकता होती है, जैसे समय, दूरी, चाल, द्रव्यमान, आयतन, घनत्व, कार्य, ऊर्जा, शक्ति आदि। और दूसरी आती हैं सदिश राशियां या वेक्टर क्वांटिटीज। इन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है, जैसे विस्थापन, वेग, संवेग, त्वरण और बल।
चलिए अब आगे जानते हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में। तो किसी वस्तु के द्वारा तय की गई संपूर्ण मार्ग की लंबाई दूरी या डिस्टेंस कहलाती है, जो हमेशा धनात्मक होती है। अब किसी वस्तु के अंतिम और प्रारंभिक बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी विस्थापन होती है। यह सदिश राशि है, इसका मान धनात्मक, ऋणात्मक या फिर शून्य तीनों ही हो सकता है। आगे आता है स्पीड और वेलोसिटी। तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय और वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। इसी से संबंधित है त्वरण। तो वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। त्वरण बराबर होता है वेग बटे समय, a equal to V upon T. अब वेग में परिवर्तन दो प्रकार से किया जा सकता है, पहला परिणाम बदलकर और दूसरा दिशा बदलकर। एक समान वृत्तीय गति त्वरित गति है क्योंकि इसमें परिणाम अपरिवर्तित रहता है, परंतु दिशा लगातार बदलती रहती है। पृथ्वी पर चक्कर लगा रहे उपग्रह त्वरित गति ही करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं फोर्स या बल के बारे में, F equal to M A. तो बल वह कारक है जो वस्तु की अवस्था या आकार में परिवर्तन करता है। अब बल विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे आकर्षण बल, प्रतिकर्षण बल, धक्के का बल और खिंचाव का बल। ये सभी फोर्सेस मुख्यतः चार प्राकृतिक फोर्सेस से उत्पन्न होते हैं। पहला है गुरुत्वाकर्षण बल, दूसरा विद्युत चुंबकीय बल, तीसरा प्रबल नाभिकीय बल और चौथा दुर्बल नाभिकीय बल। इन सभी बलों में गुरुत्वाकर्षण सबसे कमजोर बल है और सबसे शक्तिशाली है प्रबल नाभिकीय बल। चलिए अब न्यूटन की गति के नियम देखते हैं। तो इसका पहला नियम है जड़त्व का नियम। इसके अनुसार जब तक वस्तु पर बाह्य बल आरोपित ना हो तब तक वस्तु अपनी स्थिति में ही बनी रहती है, चाहे वह स्थिर अवस्था में हो या फिर गतिशील अवस्था में। अब वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व का माप होता है। जड़त्व दो प्रकार का होता है, स्थिरता का जड़त्व और गतिशीलता का जड़त्व। अब न्यूटन का गति का दूसरा नियम है F equal to P upon T, जहां P संवेग है। तो दूसरा नियम कहता है कि किसी वस्तु में संवेग परिवर्तन की दर उस वस्तु पर लगाए गए बल के समानुपाती और बल की दिशा में ही होती है। इसीलिए क्रिकेट का खिलाड़ी गेंद पकड़ने के क्रम में हाथ को पीछे खींचता है ताकि समय का मान अधिक हो सके और लगने वाले बल का मान कम हो। आगे कराटे का खिलाड़ी तेजी से प्रहार कर ईंटों को तोड़ देता है क्योंकि वह संवेग परिवर्तन के दर को बढ़ाता है। चलिए अब न्यूटन की गति का तीसरा नियम देखते हैं। यह है क्रिया के बदले प्रतिक्रिया का नियम। इसी नियम के चलते बंदूक से गोली दागने पर विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया बल लगता है, जिससे पीछे की ओर झटका लगता है। और रॉकेट में गति उससे निकलने वाली गैसों की प्रतिक्रिया बल के कारण ही होती है। जमीन पर पैदल चलता हुआ व्यक्ति पृथ्वी पर बल लगाता है और पृथ्वी प्रतिक्रिया के रूप में व्यक्ति पर बल लगाकर उसे आगे धकेलती है।
अब आगे देखते हैं संवेग संरक्षण के नियम को। तो किसी निकाय पर अगर कोई असंतुलित बल कार्य नहीं कर रहा है तब इनका कुल संवेग संरक्षित रहता है। जैसे गोली दागने से पूर्व और गोली दागने के बाद बंदूक और गोली के कुल संवेग का मान शून्य होता है। अब किन्हीं दो वस्तुओं में टक्कर के पूर्व कुल संवेग का मान टक्कर के बाद के कुल संवेग के मान के बराबर होता है। चलिए अब बात करते हैं घर्षण या फ्रिक्शन के बारे में। तो वह बल जो वस्तुओं के संपर्क सतह पर कार्य करता है तथा पारस्परिक गति का विरोध करता है, घर्षण कहलाता है। सामान्यतः घर्षण बल की दिशा वस्तु पर आरोपित बल की दिशा के विपरीत होती है। व्यक्ति धरती पर चलने के क्रम में अपने पैर से धरती को पीछे की तरफ धक्का देता है तथा पैर और पृथ्वी के मध्य घर्षण बल की दिशा आगे की तरफ होती है। अब घर्षण के प्रकारों की बात करें तो पहला है स्टैटिक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन या स्थैतिक घर्षण। जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाए और वह गतिशील ना हो तो संपर्क सतहों पर लगने वाला बल स्थैतिक घर्षण बल कहलाता है। दूसरा है लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन या सीमांत घर्षण बल। तो सीमांत घर्षण बल का मान वस्तु में गति शुरू करने के लिए आवश्यक न्यूनतम बल के मान के बराबर होता है। फिर तीसरा प्रकार है गतिक घर्षण बल या डायनेमिक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो गति करती हुई वस्तुओं के संपर्क सतहों के बीच लगने वाला घर्षण बल गतिक घर्षण बल है। इन तीनों फोर्सेस में सीमांत घर्षण बल का मान सर्वाधिक होता है। अब औद्योगिक प्रयोगों के अनुसार घर्षण एक नकारात्मक बल है जिससे कि मशीनों की ऊर्जा का अपव्यय होता है और उत्पादन में कमी आती है। इसे दो प्रकार से दूर किया जा सकता है। पहला, संपर्क सतह को चिकना बनाया जा सकता है और उसमें स्नेहक या ल्यूब्रिकेंट को लगाया जा सकता है जिससे कि सर्पी घर्षण बल की प्राप्ति हो सके। और दूसरा तरीका है, मशीनों में बॉल बियरिंग का प्रयोग किया जाता है जिससे रोलिंग घर्षण बल की प्राप्ति होती है। इसका मान सबसे कम होता है। अब घर्षण बल के कुछ व्यवहारिक प्रयोग हैं कि हम फ्रिक्शन के कारण ही चल पाते हैं। वाहनों में ब्रेक इसी से लगता है। वाहनों के पहिए और जूतों की सतह खुरदुरी बनाई जाती है ताकि संपर्क सतहों पर आवश्यक घर्षण बल की प्राप्ति हो सके। चलिए अब आगे बात करते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के बारे में। तो किन्हीं भी दो पिंडों के मध्य आकर्षण बल उनके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। F equal to G M one M two upon R square, जहां पर जी यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। आगे है गुरुत्व या ग्रेविटी। तो गुरुत्व वह आकर्षण बल है जिसके द्वारा पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की तरफ खींचती है।
अगला है गुरुत्वीय त्वरण या एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो जब कोई वस्तु मुक्त रूप से पृथ्वी की ओर गिर रही होती है तो उस वस्तु के वेग में प्रति सेकंड होने वाली वृद्धि को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, जिसका मान 9.8 मीटर पर सेकंड होता है। और पृथ्वी के लिए गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के द्रव्यमान के समानुपाती और पृथ्वी की त्रिज्या के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका फॉर्मूला है small g equal to G M E upon R square. तो इस फॉर्मूले के अनुसार पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण के मान इस प्रकार बदलते हैं कि पृथ्वी ध्रुवों पर चपटी है, इसलिए उसकी त्रिज्या कम हो जाती है। तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों पर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ जाता है, क्योंकि पृथ्वी की त्रिज्या ध्रुवों की त्रिज्या से लगभग 21 किलोमीटर अधिक है। आगे पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर जी का मान घटता है, क्योंकि पृथ्वी की त्रिज्या या केंद्र से दूरी बढ़ती जाती है। लेकिन पृथ्वी की सतह से नीचे जाने पर भी जी का मान घटता ही है। इसका कारण है कि पृथ्वी से नीचे जाने पर त्रिज्या तो कम हो रही है, लेकिन द्रव्यमान में भी आभासी कमी होती है, इसीलिए जी का मान कम होता है। और गुरुत्वीय त्वरण का मान सर्वाधिक पृथ्वी की सतह पर ही होता है। अब यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना ही बंद कर दे तो जी के मान में वृद्धि होगी, क्योंकि विपरीत दिशा में लगने वाला अपकेंद्रीय बल शून्य हो जाएगा। और यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर तेजी से घूमना प्रारंभ कर दे तो जी का मान घट जाएगा, क्योंकि अपकेंद्रीय बल का मान बढ़ जाएगा। चलिए अब देखते हैं कि द्रव्यमान और भार में क्या अंतर होता है। तो द्रव्यमान को मास कहते हैं। किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ की मात्रा द्रव्यमान है। यह अपरिवर्तनशील राशि है। इसकी इकाई किलोग्राम होती है। इसे बार बैलेंस या डंडीदार तुला से मापते हैं। बात करें भार या वेट की, तो द्रव्यमान पर गुरुत्वीय त्वरण के कारण आरोपित बल को उस वस्तु का भार कहते हैं। भार परिवर्तनशील राशि है। इसकी इकाई किलोग्राम मीटर पर सेकेंड है, जिसे न्यूटन कहते हैं। भार को कमानीदार तुला या स्प्रिंग बैलेंस से मापा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं लोलक या पेंडुलम के बारे में। तो किसी पेंडुलम के द्वारा एक सेकेंड में दोलनों की कुल संख्या आवृत्ति कहलाती है। किसी पेंडुलम के द्वारा एक दोलन या कंपन में लगा समय आवर्तकाल कहलाता है और यह आवर्तकाल आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब आवर्तकाल का फॉर्मूला है T equal to two pi root L upon G. इसका मतलब यह है कि पेंडुलम की आवृत्ति पर या आवर्तकाल पर द्रव्यमान का प्रभाव नहीं पड़ता। किसी झूले पर व्यक्तियों की संख्या बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल अपरिवर्तित रहता है और झूला उसी चाल से दोलित होता है।
हाँ, अगर झूला झूलता हुआ व्यक्ति खड़ा हो जाए तब झूले की प्रभावी लंबाई कम हो जाती है और फॉर्मूले से देखें तो लंबाई में कमी आने से आवर्तकाल घट जाता है और आवृत्ति बढ़ जाती है और झूला तेज चलने लगता है। अब गर्मियों के समय क्या होता है कि घड़ी में पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है, इसीलिए आवर्तकाल भी बढ़ जाता है, तो घड़ियां धीमी चलने लगती हैं। इसके विपरीत सर्दियों में पेंडुलम की लंबाई कम हो जाती है और घड़ियां तेजी से चलने लगती हैं। अगर पेंडुलम घड़ी को ध्रुवों पर रखा जाए तो जी का मान बढ़ने के कारण घड़ियां तेजी से चलने लगती हैं। अब यदि पेंडुलम घड़ियों को पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे रखें तब जी का मान कम होने लगता है और घड़ियां धीमी हो जाती हैं। चलिए अगले टॉपिक में देखते हैं अभिकेंद्रीय बल या अपकेंद्रीय बल के बारे में। तो वृत्तीय पथ पर गति करती हुई वस्तु पर दो प्रकार के बल कार्य करते हैं। ये दोनों बल परिणाम में बराबर और प्रकृति में विपरीत होते हैं और एक दूसरे को संतुलित करते हैं। इसमें पहला है अभिकेंद्रीय बल या सेंट्रीपेटल फोर्स। ये बल हमेशा वृत्तीय पथ के केंद्र की दिशा में होता है। उपग्रहों के पृथ्वी के चारों ओर घूमने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल की प्राप्ति गुरुत्व बल से ही होती है। अब साइकिल सवार सड़क मोड़ पर अपने आप को केंद्र की तरफ झुका लेता है ताकि आवश्यक अभिकेंद्रीय बल की प्राप्ति हो सके। तीक्ष्ण मोड़ में सड़कें अंदर की ओर झुकी हुई बनाई जाती हैं ताकि गाड़ियों को मुड़ते समय आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त हो सके। अब दूसरा प्रकार है अपकेंद्रीय बल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो वृत्तीय पथ पर घूमती हुई वस्तु पर केंद्र से बाहर की ओर एक बल कार्य करता है। यह एक आभासी और छद्म बल है जो वस्तु की गति के जड़त्व के कारण महसूस होता है। इसका एग्जाम्पल है कि सड़क के मोड़ पर गाड़ी के अंदर बैठा व्यक्ति विपरीत दिशा में झुक जाता है। मौत के कुएं में बाइक का संतुलन तीव्र गति के कारण प्राप्त अपकेंद्रीय बल के कारण ही होता है। फिर कपड़े सुखाने की मशीन अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करती है। दूध से मक्खन निकालने की प्रक्रिया इसी सिद्धांत पर आधारित है। चलिए अब आगे एडहेसिव और कोहेसिव फोर्सेस के बारे में जानते हैं, असंजक और ससंजक बल। तो एक ही प्रकार के अणुओं के बीच लगने वाले बल को ससंजक बल कहते हैं, जैसे जल के अणुओं के बीच लगने वाला बल। और अलग-अलग पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाले बल को असंजक बल कहा जाता है, जैसे जल और कांच के बीच लगने वाला बल। अब डाक टिकट को चिपकाने के लिए गोंद का प्रयोग करते हैं जो असंजक बल के मान में वृद्धि करता है। कांच की दो गीली प्लेटों को अलग करने के लिए व्यक्ति ससंजक बल के विरुद्ध कार्य करता है।
चलिए अब बात करते हैं पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन के बारे में। तो किसी तरल की पृष्ठ सतह पर उत्पन्न खिंचाव बल को पृष्ठ तनाव कहते हैं। यह सतह के अणुओं पर लगने वाले बल के कारण पैदा होता है। पृष्ठ तनाव के कारण जल की बूंदों का निर्माण होता है। इसी कारण सूर्य या कीट जल की सतह पर तैर पाते हैं। जल के सरफेस टेंशन को कुछ इस तरीके से कम किया जा सकता है। जल को गर्म करके, जल में साबुन या अपमार्जक या डिटर्जेंट मिलाकर, जल में तेल डालकर आदि। अब साबुन के घोल से बुलबुले बनाना आसान होता है क्योंकि इसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। अब बात करते हैं केशिकत्व या कैपिलरी एक्शन के बारे में। तो किसी केश नली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की क्रिया को केशिकत्व कहा जाता है। यह निम्न कारकों पर निर्भर करती है। पहला, केश नली की त्रिज्या पर, और दूसरा, जो द्रव केश नली की सतह को भिगोता है वह ऊपर चढ़ेगा और जो द्रव सतह नहीं भिगोता वह नीचे आएगा। केशिकत्व के उदाहरण है जाइलम, लालटेन में तेल का बत्तियों से ऊपर चढ़ना। किसान वर्षा होने पर खेत को जोतता है ताकि मिट्टियों में बनी केश नलियां टूट जाएं और नमी बनी रहे। अब बात करते हैं विस्कोसिटी या श्यानता के बारे में। तो द्रव और गैस का वह गुण जिसके द्वारा यह अपने अलग-अलग परतों में होने वाले सापेक्षिक गति का विरोध करती हैं, श्यानता कहलाता है। अब तापमान बढ़ाने पर द्रव की श्यानता कम होती है। श्यानता और घनत्व दो अलग-अलग भौतिक राशियां हैं। वायु की अपेक्षा जल में चलना कठिन होता है क्योंकि जल की श्यानता वायु से अधिक है। बादल वायु की श्यानता के कारण धीरे-धीरे नीचे आता है और हमें तैरता हुआ प्रतीत होता है। अब आगे देखते हैं अपथ्रस्ट या उत्प्लवन के बारे में। तो जब किसी वस्तु को जल में डुबोया जाता है तो जल के अंदर से वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगता है जो उसके डूबने का विरोध करता है। इसे ही उत्प्लवन बल कहते हैं। किसी द्रव में पूर्णतः या आंशिक रूप से डूबी हुई वस्तु पर लगने वाले उत्प्लवन बल का मान उस वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। इसे आर्किमिडीज का सिद्धांत भी कहते हैं। अब लोहे के जहाज को खोखला बनाया जाता है, इसलिए इसका घनत्व कम हो जाता है और यह उत्प्लावन बल के कारण तैरता है। हाइड्रोजन और हीलियम गैस से भरा गुब्बारा वायुमंडल में ऊपर उठता है क्योंकि इसका घनत्व कम होता है और वायु का उत्प्लवन इस पर कार्य करता है। तो ये था उत्प्लवन बल। अब सारे टॉपिक्स कवर हो गए। लास्ट में मापतौल के विभिन्न मात्रकों के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर मैं विभिन्न भौतिक राशियों के नाम और सीधे उनके मात्रक के नाम लूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। लंबाई मीटर एम, द्रव्यमान किलोग्राम केजी, समय सेकंड एस, कार्य तथा ऊर्जा जूल जे, विद्युत धारा एम्पियर ए, ऊष्मागतिक ताप केल्विन के, ज्योति तीव्रता कैंडेला सीडी, कोण रेडियन रेड, ठोस कोण स्टेरेडियन एसआर, बल न्यूटन एन, क्षेत्रफल वर्ग मीटर एम स्क्वायर, आयतन घन मीटर एम क्यूब, चाल metre per second M S inverse, कोणीय वेग radian per second rad second inverse, आवृत्ति हर्ट्ज एच जेड, जड़त्व आघूर्ण किलोग्राम वर्ग मीटर केजी मीटर स्क्वायर, संवेग kilogram metre per second KG metre second inverse, आवेग न्यूटन सेकेंड एनएस, कोणीय संवेग किलोग्राम वर्ग मीटर पर सेकेंड, दाब पास्कल पीए, शक्ति वाट डब्ल्यू, पृष्ठ तनाव न्यूटन पर मीटर, श्यानता newton second per square metre, ऊर्जा चालकता वाट पर मीटर पर डिग्री सेंटीग्रेड, विशिष्ट ऊष्मा जूल पर किलोग्राम पर केल्विन, विद्युत आवेश कूलाम्ब सी, विभवांतर वोल्ट वी, विद्युत प्रतिरोध ओम, विद्युत धारिता फैराड एफ, प्रेरक हेनरी एच, चुंबकीय फ्लक्स वेबर डब्ल्यू बी, ज्योति फ्लक्स ल्यूमेन एल एम, प्रदीप्त घनत्व लक्स एल एक्स और तरंग दैर्घ्य का मात्रक है एंगस्ट्रॉम। अब आज के लेक्चर के लास्ट टॉपिक में विभिन्न प्रकार के वैज्ञानिक उपकरणों की बात कर लेते हैं। तो पहला है एक्यूमुलेटर, जो विद्युत ऊर्जा का संग्रहण करता है। दूसरा एरोमीटर, जिससे वायु और गैस का भार तथा घनत्व ज्ञात करते हैं। फिर अल्टीमीटर, उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापता है। एमीटर विद्युत धारा को मापता है। एनीमोमीटर हवा की शक्ति और गति मापता है। ऑडियोमीटर ध्वनि की तीव्रता मापता है। ऑडियोफोन सुनने में सहायता के लिए कान में लगाया जाता है। फिर बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर का प्रयोग लघु धारा या माइक्रो एम्पियर को मापने में करते हैं। फिर बैरोग्राफ का प्रयोग वायुमंडल के दाब में होने वाले परिवर्तन को मापते हैं। बैरोमीटर से वायु दाब मापते हैं। बाइनोक्यूलर से दूर की वस्तु देखते हैं। कैलिपर्स के द्वारा बेलनाकार वस्तुओं के अंदर और बाहर के व्यास को मापते हैं, मतलब वस्तु की मोटाई मापते हैं।
आगे कैलोरीमीटर तांबे का बना होता है और ऊष्मा की मात्रा को मापता है। फिर कार्बोरेटर आता है, जिसका प्रयोग इंटरनल कंबशन पेट्रोल इंजन में होता है। इस यंत्र में पेट्रोल और हवा का मिश्रण बनाया जाता है। फिर कार्डियोग्राम हृदय गति की जांच करता है। फिर क्रोनोमीटर जलयानों पर लगता है, जो सही समय बताता है। फिर सिनेमेटोग्राफ छोटी छोटी फिल्म को बड़े पर्दे पर लगातार क्रम में प्रोजेक्ट करता है। फिर कंपास बॉक्स दिशा सूचक यंत्र है। साइक्लोट्रॉन आता है, इसकी सहायता से आवेशित कणों जैसे नाभिकीय कण, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन आदि को त्वरित किया जाता है। फिर डेंसिटी मीटर का प्रयोग घनत्व मापने में करते हैं। डिक्टाफोन में अपनी बात या आदेश दूसरे व्यक्ति को सुनाने के लिए रिकॉर्ड किया जाता है। नमन मापी से नमन कोण मापते हैं। डायनेमोमीटर से इंजन द्वारा उत्पन्न की गई शक्ति को मापते हैं। फिर एपिडायस्कोप से चित्रों को पर्दों पर प्रोजेक्ट किया जाता है। फैदोमीटर से समुद्र की गहराई नापते हैं। गैल्वेनोमीटर से विद्युत धारा की दिशा और मात्रा मापते हैं। गीगर मूलर काउंटर से रेडियो एक्टिव स्रोत के विकिरण की गणना होती है। ग्रेवीमीटर से पानी की सतह पर तेल की उपस्थिति ज्ञात करते हैं। गायरोस्कोप से घूमती हुई वस्तु की गति ज्ञात करते हैं। हाइड्रोमीटर के द्वारा द्रवों का सापेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है। हाइड्रोफोन से पानी के अंदर ध्वनि तरंगों की गणना की जाती है। फिर हाइग्रोमीटर से वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता मापी जाती है। स्क्रू गेज से बारीक तारों के व्यास मापते हैं। किलोस्कोप में टेलीविजन से प्राप्त चित्रों को इसके ऊपर देखते हैं। फिर कैलिडोस्कोप के द्वारा रेखा गणितीय आकृति भिन्न भिन्न प्रकार की दिखाई देती है। लाइटिंग कंडक्टर तड़ित चालक को कहा जाता है। मेगाफोन ध्वनि को दूर स्थान पर ले जाता है। मैनोमीटर गैस का दाब ज्ञात करता है। माइक्रोस्कोप से सूक्ष्म वस्तुओं को देखा जाता है। माइक्रोटोम किसी वस्तु को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटने में काम आता है, जिनका भी सूक्ष्म अध्ययन करना होता है। ओडोमीटर पहिए वाली गाड़ी द्वारा चली दूरी नापने में काम आता है। ऑसिलोग्राफ विद्युत और यांत्रिक कंपनों को ग्राफ पर चित्रित करता है। पेरिस्कोप पनडुब्बियों में उपयोग होने वाला यंत्र है, जिसकी सहायता से पानी में डूबे हुए पानी के ऊपर के दृश्य दिखाई देते हैं। फिर पोटेंशियोमीटर का प्रयोग विद्युत वाहक बलों की तुलना करने में, लघु प्रतिरोधों को मापने में, वोल्ट मीटर और अमीटर के कैलिब्रेशन में काम आता है।
आगे पायरोमीटर दूर स्थित वस्तुओं के ताप को ज्ञात करने के लिए प्रयोग होता है। फोनोग्राफ ध्वनि लेखन के काम आने वाला उपकरण है। फोटामीटर दो स्रोतों की प्रदीपन तीव्रता की तुलना करता है। फोटोटेलीग्राफ फोटोग्राफ एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाता है। साइटोट्रोन कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने में काम आता है। राडार अंतरिक्ष में आने जाने वाले वायुयानों के संसूचन और उनकी स्थिति ज्ञात करता है। रेन गेज वर्षा नापने के काम में आता है। रेडियोमीटर विकिरणों को मापता है। रेडियो टेलीस्कोप के माध्यम से ही दूरस्थ स्थान की घटनाओं को बेतार प्रणाली के माध्यम से देखा जाता है। रिफ्रैक्टोमीटर पारदर्शी माध्यमों का अपवर्तनांक ज्ञात करता है। सीस्मोग्राफ भूकंप का पता लगाता है। सेफ्टी लैंप खानों में प्रयोग होता है, यह खानों में होने वाले विस्फोट से बचाता है। फिर सेक्सटेंट से किसी ऊंचाई या मीनार जैसी ऊंचाई को नापते हैं। स्ट्रोबोस्कोप आवर्तित गति से घूमने वाली वस्तुओं की चाल नापता है। स्फेरोमीटर गोली तल की वक्रता त्रिज्या मापता है। विस्कोमीटर द्रव की श्यानता मापता है। आगे टेलीप्रिंटर से समाचार प्राप्त करते हैं, इससे समाचार स्वतः ही प्राप्त हो जाते हैं। फिर टेलेक्स के अंतर्गत दो स्थानों के मध्य समाचारों को सीधा आदान प्रदान किया जाता है। टेलीस्कोप के माध्यम से दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। आगे टेलस्टार एक ऐसा अंतरिक्ष उपकरण है जिसकी सहायता से महाद्वीपों के आर पार टेलीविजन और बेतार प्रसारण भेजे जाते हैं। इसे अमेरिका ने अंतरिक्ष में स्थापित किया था। फिर थर्मोस्टेट का प्रयोग किसी वस्तु का ताप एक निश्चित बिंदु तक बनाए रखने में किया जाता है। थियोडोलाइट अनुप्रस्थ तथा लंबवत कोण की माप ज्ञात करने में काम आता है। एक्टियोमीटर सूर्य किरणों की तीव्रता का निर्धारण करता है। होवरक्राफ्ट एक वाहन है जो वायु की मोटी गद्दी या कुशन पर चलता है। यह साधारण भूमि, दलदल, बर्फीले मैदान, रेगिस्तान आदि पर तीव्रता से चल सकता है। इस वाहन का भूमि से संपर्क नहीं होता। फिर आता है टैकोमीटर। इसका प्रयोग वायुयान और मोटर नाव की गति नापने में किया जाता है। तो ये थे PHYSICS के बहुत से उपकरण। आज का लेक्चर बस इतना ही, जिसमें हमने भौतिकी के बारे में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए। अब लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। अभी के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.